Hello ji, welcome back to my channel. आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे और ठीक रहें। यहाँ पे सुबह खाना है ना, जो इसके लीड जो थी वो टूट गई थी तो वो लेके आया है, क्योंकि ऑनलाइन क्लास लेता है तो उसके लिए चाहिए थी इसको, तो ख़राब हो गई थी तो लेके आया, तो मेरे को दिखा रहा है नई वाली लेके आया हूँ।
गाना लगा के चेक कर रहा है एक बार कैसी आवाज़ आती है।
और उसके बाद में यहाँ पे मैं ठंडाई बनाई थी, तो यहाँ पे बर्फ़ डाल के फिर ले रहे हैं ये, तो अच्छी लगती है। और इसमें जिया सीड्स है ना, ये छोटे वाले को पसंद नहीं है, कान्हा तो फिर भी पी लेता है, तो सबको ठंडाई पिला के उसके बाद में मैं फ्रीज साफ़ कर रही हूँ। तो अच्छे से मैं गर्म पानी और सोडा और नमक वगैरह डाल के और फिर पूरे सामान को बाहर निकाल के अच्छे से साफ़ करूँगी। और यहाँ पे जो फंगस वगैरह है ना वो लग जाते हैं बारिश के टाइम में, तो मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ जी। उसका रबर होता है, ये ऊपर रबर बैंड लगा होता है, इसके अंदर अच्छे से क्लीनिंग करूँगी। और ये देखिए साफ़ करके मैं वापस पूरा सामान रख दी, पूरे फ्रिज को अच्छे से वॉश करी थी। उसके बाद मैं थोड़ा सी नाश्ता बना रही हूँ, तो ये मूंग रखे हुए थे, sprout mung मेरे पास, तो आज मैं तवा पे इसके थोड़े सी तड़का लगा के और फिर बनाऊंगी। तो साबुत लहसुन है और प्याज है और हरी मिर्चें बड़ी बड़ी साइज में कटी हुई, तो इसमें काली मिर्च में ज़्यादा डाल के फिर बनाऊंगी। तो थोड़ा सी तेल डाल के, जीरा डाल के और उसमें मैंने लहसुन वगैरह डाल के और उनको मूंग डाल के और उसमें थोड़ा सी पानी मिलाई थी, आधा गिलास करीबन। और उसके बाद में हल्दी पाउडर, न, लाल मिर्च पाउडर थोड़ी सी और नमक वगैरह सब डाल के और अच्छे से पकाई हूँ मैं इसको। और बहुत अच्छे से भी पक गए ये, ज़्यादा पके हुए भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे मीठा चीला बनाई थी बच्चों के लिए, तो वो है और मूंग है, और ये गर्म ही अच्छे लगते हैं अभी बारिश के दिनों में बहुत अच्छे लगते हैं। <clears throat> तो ये मैं खा रही हूँ <clears throat> और बहुत ही टेस्टी बने थे। और यहाँ पे है ना जो हल्का फुल्का नाश्ता हो गया मेरा, और बच्चे हैं ना जो आम खा रहे हैं, तो हम कह रहे थे कि ये बिल्कुल भी मीठा नहीं होगा क्योंकि इसका जो कलर है ना कैरी के जैसा लग रहा था, लेकिन ये अंदर से मीठे ही थे, बहुत अच्छे थे। और उसके बाद में हम बाहर गए थे, तो थोड़ी देर <clears throat> काम से गए थे, तो दोपहर बाद में ही मैं घर पे आई थी।
और उसके बाद में शाम को मैं अरबी की सब्ज़ी बनाऊँगी, सूखी सब्ज़ी भी बनाऊँगी और थोड़ी पतले वाली भी बनाऊँगी। तो अरबी को मैं यहाँ पे स्टीम करूँगी तो छलनी रखी हूँ। स्टीमर भी है मेरे पास, लेकिन इसमें भी हो जाती है जल्दी से। तो इस तरीके से छलनी में रख के स्टीम हो जाती है और ये थोड़ी ड्राई रहती है, पानी में उबालने से थोड़ी अच्छी नहीं रहती है। तो मैं यहाँ पे ढक के स्टीम करूँगी इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए। और यहाँ पे देखिए मैं उसके छिलके हटा दिए, बहुत अच्छे से स्टीम हो गई थी। एक बार बीच में चेक कर लें और उसके बाद मैं ना जो उसके फॉक से मैं अच्छे से छेद करूँगी ताकि मसाले अंदर तक चले जाएँ। तो ये चम्मच से मैं अच्छे से इनमें सारे अरबी में छेद कर ली और ज़्यादा नहीं बनाई थी मैं, बच्चे ये कम खाते हैं तो इसीलिए। और यहाँ पे कटोरी में मैं हल्दी लूँगी और मिर्च लूँगी और यहाँ पे जीरा लूँगी और धनिया पाउडर, नमक सब डाली हूँ मैं, सारे जो भी मसाले होते हैं। और ज़्यादा मसालों की भी ज़रूरत नहीं होती इसमें, वैसे ही बहुत टेस्टी बनती है। और कढ़ाई में तेल डाल के और जीरा चटकने के बाद इनको मैं फ्राई करूँगी थोड़ी सी देर, ताकि इनका जो चिपचिपा बनाना वो कम हो जाएगा। और उसके बाद मैं गैस स्लो करूँगी और सारे मसाले डाल दूँगी और मसालों को अच्छे से पकाऊँगी इसके साथ। तो ये इसके चारों तरफ़ है ना अच्छे से कोटिंग हो जाएगी मसाले की। तो ये फिर है ना मसाले बिल्कुल भी ऐसे नीचे नहीं रहते हैं, इन्हीं पे लग जाते हैं। और धीरे धीरे आँच पे इनको पकाती रहूँगी मैं। ये देखिए, तो इसको थोड़ा सी अच्छे से पकाने के बाद ये सारा मसाला इसके अच्छे से पके और लग जाता है और फिर मैं बाहर निकालूँगी। और इसको अगर पतली बनाना चाहें तो इसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सी मसाला ग्रेवी टमाटर प्याज की बना के वो डाल सकते हैं। लेकिन मैं है ना सूखी निकाल ली अरबी, थोड़ी सी पसंद है मेरे को, और बच्चों के लिए थोड़ी पतली बनाऊँगी, वो नहीं खा रहे हैं। तो यहाँ पे मसाले डाल दी, उधर पक रहा है मसाले का पानी और इधर मैं चेक कर देख, देखती हूँ। तो ये इतनी टेस्टी लगती है सूखी वाली अरबी बहुत ज़्यादा। तो ऐसे भी खा सकते हैं नॉर्मली, तो पराठे के साथ खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। और यहाँ पे मैं बच्चों के लिए एक कटोरी बना रही हूँ वैसे ही पतली वाली, और इसको अच्छे से मसाला पकने के बाद अरबी डाल दी मैं, और ये पतली वाली सब्जी बन गई है और बच्चे अब खाना खाएंगे। और ये बहुत टेस्टी बनी थी सब्जी, आप इस तरीके से ज़रूर बनाना।